Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज की स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आप सब मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। स्टोरी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और आप सबके पास भी कोई स्टोरी हो तो आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, तो वहाँ से चेक करके आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं। तो चलिए आज की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। एक बड़े बंगले में पैंतीस साल की मालिनी रहती थी। वो तलाकशुदा थी और अकेले रहती थी। कंचन नाम की एक तमिल लड़की उसके साथ किचन में हेल्प करवाती थी और एक लड़का माली का काम करता था। एक दिन जब मालिनी अपने कमरे में थी तब वो लड़का रसोई में गया और कंचन को परेशान करने लगा। लड़के ने कंचन के साथ ज़बरदस्ती भी की और फिर किचन से बाहर चला गया। इसके बाद कंचन रोते हुए मालिनी के पास गई और सारी बातें बता दी। तब मालिनी बोली, चिंता मत करो, वो लड़का तुम्हें दोबारा परेशान नहीं करेगा। फिर शाम को वो लड़का सब काम ख़त्म करके आउटडोर फव्वारे से अपने कमरे में आ रहा था। लड़के ने केवल एक तौलिया लपेटा हुआ था। उस टाइम मालिनी ने लड़के को कहा कि वो दीवार के पास आम के पेड़ पर कुछ पके हुए आम है। फिर मालिनी ने आम तोड़ने के लिए कहा। तब वो लड़का तौलिया लपेट कर ही आम के पेड़ पर चढ़ गया और अपना एक पैर आम आम की शाखा पर और दूसरा पैर थोड़ी दूर दीवार पर रख लिया और लड़के के लड़के ने मालिनी से हेल्प मांगी। उस टाइम मालिनी एक लकड़ी लेकर आई जिसमें मधुमक्खियों ने छत्ता लगाया था। लड़का ऊपर देखकर आम तोड़ने की कोशिश कर रहा था। इसी बीच मालिनी ने मधुमक्खी के छत्ते को लड़के के तौलिए के अंदर डाल दिया और लड़का लड़का और लकड़ी को ज़ोर से हिला दिया। फिर दो या तीन के तीन सेकंड के अंदर ही उस लड़के को लगभग सौ मधुमक्खियों ने डंक मार दिया। लड़के ने तौलिया खोल दिया और पेड़ से नीचे कूद गया, लेकिन लड़के का तौलिया पेड़ पर ही अटक गया। वो नंगा ही नीचे इधर उधर भाग रहा था। मालिनी को लड़के की हालत देखकर बहुत हंसी आई। उसने वीडियो भी बना लिया। फिर मालिनी लड़के के पीछे पीछे गई और उसके नीचे हाथ डालकर लड़के की गेंदों को नीचे खींच लिया और एक रस्सी से बांधकर किचन में उस लड़के की दोनों गेंदों को नीचे खींच लिया और एक रस्सी से बांधकर किचन में उस लड़की के पास लेकर गई। फिर लड़की उस रस्सी को खींचते हुए गाय के पास लेकर गई। कंचन लड़के को न्यूड देखकर हंस पड़ी। लड़के ने कंचन से माफ़ी मांगी। इसी बीच मालिनी ने लड़के को जोर की लात मारी। लड़के का पूरा प्राइवेट पार्ट सूजा हुआ था और लात पड़ने के बाद लड़के की हालत और ख़राब हो गई। इसके बाद वो लड़का कभी भी कुछ गलत काम नहीं किया। तो गाइज़, ये पनिशमेंट स्टोरी यहीं ख़त्म होती है। आप सबको स्टोरी कैसे लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आप सबके पास भी कोई स्टोरी हो तो आप अपनी स्टोरी हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।
आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, तो वहाँ से चेक करके आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं।